student class third exercise 4.10 ओके बच्चो यहाँ पर solve the following दिया हुआ है यानि की simplify दिया हुआ है मैंने आपको इससे पहले जो exercise पढ़ाई थी ना 4.9 उसमें मैंने आपके rules लिखे थे B O D M A S करके लिखा था B for bracket D for divide M for multiply A for addition और S for subtract तो जहां पर पहले bracket दिया हुआ है तो पहले bracket solve करना है ठीक है bracket में चाहिए वो plus हो चाहिए माइनस हो पहले उससे solve करेंगे फिर अकले नमबर को solve कर लेंगे ठीक है लेकिन A question में हमें कैसी दिया हुआ है पहले plus दिया है फिर minus दिया है C वाले question में कैसी दिया हुआ है कि पहले minus दिया है फिर plus दिया है तो मैं पहले आपको A question समझाती हूँ ठीक है आप देखते जाएगा कि 3825 प्लस 1888 माइनस 900 कि पहले हम इसमें बार बार समझा रही हूं कि पहले आप इसमें प्लस करोगी तो प्लस का जो नंबर आएगा उसमें आपको माइनस 900 करों समझ रही हूंगे ऐसे ही आप मैं कॉश्चन से कि पहुंचती हूं तो आप देख रहे हैं वी कॉश्चन में बच्चो पहले ब्रैक्ट दिया है तो ब्रैक्ट में प्लस है तो पहले प्लस करोगी फिर माइनस कितने से करोगे 3133 तो आपका आंसर जो भी आता है वह आ जाएगा ऐसे ही कॉश्चन नंबर सी में दिया हुआ है ठीक है क्या दिया हुए बचो पहले नंबर में माइनस दिया है और फिर प्लस दिया है मैंने यहां पर दुबारा कॉश्चन लिखा है प्लस पहले करना है पीछी का नंबर हम आगे लियाएंगे जो 2000 नंबर है उनको हम आगे लियाएंगे मैंने लिखा है साफ फिर उसमें माइनस हम 1000 कर देंगे मैने यहां शॉल्ब करते ही दिखाया है आप कॉश्चन दी में बच्चो आप क्या देख्रेंगे ब्रैकेट देखे रहे है पहले सबसे ब्रैकेट में प्लस है फिर उसकी बाद माइनस है जो प्लस का आंसर आया है, यहांपर क्या आया है? 4830 में से माइनस करना है आपको 2100 इह कोश्चन पर चलिएगा, इह कोश्चन में बच्चो क्या दिया हुआ है? पहले माइनस फिड प्लस दिया है, तो हम क्या करेंगे? पीछे बाला नमबर हम पहले प्लस करेंगी यहाँ पन मैंने किया हुआ है 7154 में मैंने 1000 प्लस किया तो आंसर क्या आया वच्चो 8154 माइनस 3938 में माइनस किया आंसर आप कहा गया 4216 अब मैं यहाँ पर बाबा यह तो सिकाऊंगी 4 में से 8 गया इतना तो आप सी की चुकिये आज जिसे चैप्टर में और पहले ही सिखाया है मैंने आप कॉश्चन सी में चलिएगा कॉश्चन सी में पहले ब्रैकेट शॉल्ब करना है यहाँ ब्रैकेट में सबसे पहले माइनस दिया हुआ है आप देख रहे हो ना F question में सबसे पहले यहां minus करना है minus का answer क्या हुआ आया 3,876 plus 1 answer 2 भी आपका G question में पहले plus करना है 8,188 88 plus 560 answer क्या है 8,748 मैंसे हम minus करेंगे 3,186 answer आपका सामने लिक्का हुआ है H question में पहले bracket में हमारा minus है 7,188 minus 3,188 8 मैं 8 गया 0 8 मैं 8 minus 0 1 मैं 1 minus 0 7 minus 3 is equal to 4000 4,000 मैं plus 800 7 0 का 0 7 का 7 8 का 8 4 इसकी बच्चों अई ये मैंने आपको आज यहां पर समझाया है बच्चों A से लेके H तक बाकी की बच्च प्रोब्लम next day O कि इस भी कि एगी इस धूंस कुर regως प्रूश्पा ओाल